हेलो दोस्तो लर्निंग एजुकेशन पे आप सभी का सौकत है और आज हम आपके लेकर आया है MP पेटवारी एक्जाम 2017 के पुराने प्रस्ण पत्र के सॉलूसन जेहां दोस्तो आज हमें इस वीडियो में 2017 में हुई आउजित परिक्षा MP पेटवारी की उसके पेटवारी को हम इस वीडियो में सॉल करने वाले है और देखेंगे कि परिक्षा 2017 में किस टाइब से पेटवारी पूछे गया थे उसमें से क्या क्या पूछा गया था और कैसे कैसे कोस्चन बने थे और हम ये भी देखेंगे कि और आगे कैसे बन सकते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में MP गवर्मेंट द्वारा लगबक 5000 लगओ 5000 पदों पर भरती करनी है जिसका अनुसमेंट हो गया है लेकिन नोटिफिकेशन अभी कुछी दिनों में आपको मिल जाएंगा और इसलिए यहां काफी इंपॉर्टन हो जाता है कि हम प्राणी प्रसंद्र प्रत्र को देखें जिसके माध्यम से में एक मोटे दूर पर हमें समझ बेट सके कि किस पर में कैसे पुछे जा रहा है और पंजैदी राज वेवस्ता से चाहे कंप्यूटर हिंदी हो या मैस रिजिनिंग से किस टाप से कोस्टन पूछे जा रहे हैं और कहां कहां से किन किन टॉपिक से पूछे जा रहा है उन सभी को हम इस वीडियो में देखने वाले है तो वी ग्यारा दिसंबर का था 2017 का चलिए शुरुआत करते हैं यह साओ कोस्टन आते हैं इसमें जो इसका स्लेवर्स वीडियो में देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं हमने वहां स्लेवर्स भी डाल रहा है इसके कि कितने कोस्टन पूछे जाते हैं कितने नमर पर है और पंचेदी राज विवस्ता है मैस रिजनिंग है ऐसे मिलाके पांच भागों बाटा गया इसको और सभी भाग जो सभी से हैं जो बीजबिस नमर के आते हैं ऐसे मिलाकर 100 नमर को कवर करता है और इसका टाइमिंग होता है दो घंटे का तो यह सभी जानकर यह आप उस वीडियो में देख सकते है ऐसाने से तो आप वहां जाकर इस वीडियो को जरूर देखेगा सलेवस वालेवें तो वहां आपको जानकरी मिल जाएंगे चलिए शुरूवत करते हैं सबसे पहले पूछा गया था कि मतबदेश की विधान सभा के पहले वक्ता कौन थे मतब मतबदेश की विधान सभा के पहले अध्यक्च कौन पूछा गया था यहाँ पर तो इसका राइट अंसता पंदित कुंजिलाल दूबे ऐसे ही विधान सभा से वर्तमान में पूछे जा सकता है कि वर्तमान में विधान सभा अध्यक्च कौन है और जैसे कि यह भी मुखमंत पुछे जा सकते हैं कि गठन के समय मुखमत्री कौन थे वर्तमान में कौन है ऐसे लोग सबसे पुछे जाते हैं राज सबसे पुछे जा सकता है कुश्चन तो आपको यह वीवीद वाले जो प्रथम है चाहे भारत में हो चाहे MP में इन सभी को आपको याद करना यह वीवीद पर चलते हैं, दूसरा है भारत में CSIR विज्यानिक प्रयोक्षाला की संखला किस के किसने स्थापित की गई थी, तो ये है SS भटनागर ने स्थापित की गई थी, तो ये जितने भी अनुसंधान है, चाहरे DRD हो, इस्थरो हो, इनके विज्यानिक के बारे में आपको देखना ह कब हुई थी और यह क्या क्यार करते इनकी दोरा बनाये गए कुछ जो भी बनाया जाते है एपस वगरा या क्या योजना होती है इनसे समंदित और इस पेस वगरे के जो मिसाइल बनाए जाती है ये भी पुछलिया जाता है तो आप इनको भी हल कर लिजिगा उसके बाद है next question हमारा गोलकुंडा राजवन्स सल्तनत की स्थापना किस ने की थी तो ये है कुली कुतुब सहाने की थी गोलकुंडा राजवन्स की स्थापना इसका राइटाम सो जंगा third ऐसे ही आपको पुछे जा सकते हैं मुगलकाल से हिस्ट्री में मुगलकाल हो गया खिलची वन्स हो गया जितनी तुगलग वन्स हो गएरे की इस थापना किस ने की थी और इसके अंतिम सासक, प्रथम सासक और इन्हें किन-किन को पाधी धारन की थी ऐसे भी question पूछे जा सकता है और इन्हें मगबरे वगेरे कहां पर है इससे भी कोशन पूचे जा सकता है जिले नेक्स्ट पूच्चन पर आते हैं नेक्स्ट है हमारा ICC की एक डिवेसी रेंकिंग में किस देश का नम्मर एक स्थान रहा है इसका दक्षिन आफरीका है इसपोर्ट से कोशन पूचे जा सकता है इसपोर्ट से जैसे क्रिकेट, हाउकी वगेरा पुरुसकार में वरतमान पुरुसकार किसे मिले या इनकी अकार्डमी वगेरा कहां पर इस्तित है जो अभी पुरुसकार मिले है जैसे नीरस चोपड़ा वागेरा जो अभी ओलम्पिक हुआ था 2021 में उससे कुरुच्टन पुछे जा सकते है ऐसे इस्पोर्ट से इस्पोर्ट वाले में पुछे जा सकता है इनके जो गेम्स की जितने भी सब्दिया वाली होती है आप उन्हें भी देख लिजेगा एक हेड़कॉर्टर वागेरे को भी ऐसे कुस्टन बनते है इससे इसके बाद है हमारा अगला कुस्टन हा के इंडिया लिंक 2017 का सिस्थ तक प्रयोजा कौन था जैसे कि बताई कहां पर आयोजित होने वाला है अगला कहां आयोजित होंगा 2024 2025 में यह फुडवाल यह फिपा वगेरे के बारे में जिसका अपसंथा कोल इंडिया लिमेटेट अभी कोन है जैसे की टाटा है या फिर रिलाइंस वगेरा ऐसे पुछे जा सकता है तो कैरेंट मे atención के काफी कोश्चन कुछ लिए जाते हैं कि रखवर चान से पाच करेंट गर अनवा करेंट एफार होता है कि करेंट अब करेंट 14 हे अगला है लोग सापर को सिठागित करने के सक्ति इस iktes तो आपको संसद में जैसे कि संसद में आपके याद करना है राश्पती, उपराश्पती, पदहान मंतरी, लोकसभा, राजसभा और जैसे मोटे-मोटे तोब मुख मंतरी अगे रहे इनकी आयू पूछ ली जाते कि कि इतने वर्सों में ये मुख मंतरी बन सकते है या युदि फ्रेंड वीडियो अच्छे लगए तो लाईक जरूर करें ये वीडियो को लाने का मतलब ये था कि समझ सके कि ये कमोटे तोबर कि कैसे कुश्चन पूछी जा रहे है और मैं आपको बताते भी जा रहा हूँ कि कैसे कैसे कुश्चन पूछ रहे है किसी ट्राइप सबसे ज्यादा खनीच कौन से पठार पर होता है, यहां पूछा गया है, तो छोटा नाकपुर को पठार सबसे ज्यादा होता है, यहां पर खनीच, जो कि ज्छारकंड उडिसा वाला छेतर में आता है, छोटा नाकपुर को पठार, और देखा जाए तो मालवा को पठार, यह MP में ही है मालवा का पठार यहां काली में अधिक पाये जाती है मालवा का पठार में तो यह जैसे पठार सो भी पुछा जा सकता है किस खनीच में कहां पर खनीच पाये जाता है किस राज में कौन सा खनीच पाये जाता है सबसे अधिक्तम में बड़े बड़े एक्जाम में भी काफी बार पूछा गया है तैसे आप जितने भी खनी संसादाने उसे भी कोस्चन बनते हैं तब उने के आयाद कर लीजेगा नेक्स्ट है आप नोड़ भी कर सकते हैं इसने नेक्स्ट है हमारा कोस्चन पधान मंति द्वारा हाली में घोसित सोभाग योजना का उद्देश क्या प्रदान करना है तो यहाँ पर उसका उद्देश पूछा गया है योजना की बारे में पूरे देश में घरों का विद्ध सुभाग योजना के बारे में देड़ पूछ ली जाएंगी कि इसकी सुरवाद कपकी किसने की राश परतीन की यप थानमंति द्वारा की गई या केंद्र द्वारा की गई या राजज द्वारा जितने भी योजना है चेंधर में चल तो यह पुरानी भी हो चुकी है जो famous जो योजन होती है जैसे कि start up योजना मैं इंस्टन लुखे राहा है हमेड़ चार्ण संब्धित समंदृ you ही है आईश्मान भारत जैसे योजना कब चालू हुई थी इसके उद्देश कब क्या-क्या है इस टाइब से आप याद कर लिजीगा इसे अब कर लोग ठैसे टेलीवेज़न से भी संबुषकार पूछा जा सकता है फीपा अवाड वगेरे और आसको अवाड वर्द वगेरे की आप पूछा जा सकता है तासा अफाल के पुर्षकार किसी दिया गया आभी करेंट में ऐसे कॉस्चन जो रहते हैं पूरुसकार से संबन एसे question पूछी जाते हैं उसके बाद है next MP का है एक question मत्पदेश के उच्छ नाले का प्रधान आसन कहा है मत्पदेश के उच्छ नाले का मुख्याला कहां पर है तो मत्पदेश से इसमान जो 20 नमर का है उसमें quality हाला कि हमने वीडियो दा रहा है उसमें काफी अच्छ समझाए गया है कि किनकिन सब्जेक्टों में क्या क्या है जैतो समान अध्यन जीकी जीएस वाला जो पोर्सन है 20 नमर का उसमें मैं अपको मोटा तोर पर बता दू जैसे कि MP पूछ लिया जाएंगा MP सबसे अधिक जोग्राफी और साइन्स वाइगर के क्योश्चन करेंट अफेर का ऐसे मिला के पूरा 20 नमर का पूछा जाता है जिसमें सबसे अधिक कोश्चन होते हैं MP के लगबद 6-7 कोश्चन कभी-कभी 8-9 कोश्चन भी मिल जाते है MP के तो आपको MP चाहता तैयार करना होंगा इसके बाद है छेत्रपल के अनुसा भारत का सबसे बड़ा राज्य कोश्चन है जैसे कि जो बेसिक नाउलेज है समान अधियन जैसे भारत का हो चाहा है MP कोश्चन राज्य बड़ा है कोश्चन छोटा है किन राज्यों की सीमा किन राज्यों से छूती है समुद्र की सीमा क राजों को चूती है को से लेंड land log bands नेपाल को कौन से राज की सीमट चूती है चीन को कौन से चूती है भूटान पगयरा या बंगलास देश से कौन कौन से राज लगे है ऐसा PERCY भारत बेसिक जानक रही है इस से काफ़ेótन कूंझ पूस्चन पूस्चन कर रही हम इसके बात मद़बेश का आता है चलिए नेक्ट कोशन पर आते हैं नेक्ट है टिकमगर जीले में इस्थित कुंड देव महाद yapıyor मंदिर कहां इस्थित है यह इस्थित है कुंड लेश वर में इस्थित है ऐसी जैसे कि ऑफ बैत्तल से दिखा जाये तो यहां जेयन धर्मस अभ पुछे जाता कि और्चा किस जिले में तो टिकमगड अभी हाल पर जो निवाड़ी अलग हुआ तो यहां पर निवाड़ी में आने लगा है यह मुरेना और जैसे कि बेतुल से तापती नदीव लिकलती है नदीव अगरे में पूछा जा सकता है यह और अधिक के अंदर भी पूछा जा सकते हैं जैसे पितंपूर मालंपूर भेंड में पितंपूर धार में ऐसे में नस्ट कोस्टेन है निमस जीले किस अन राज की सीमा को इसपर्स करता है जैसे कि आपको बता चुका हूं है कि ये राज जो इसके बारे भी पूचा जा सकता है यहाँ पर MP से पूचा है आप MP के जितने भी जीले है 52 जीले है जो फिल्याल में उन जीलों को आप बॉंडरी वायस देख लिएगा कि उत्तरपदेश को कितने जीले लगे है और महराश्टी कितने जीले लगे है या राजिस्तान को या उत्तरपदेश इन सभी को आप देख लिजीगा यहाँ ऐसी कोस्टन बना है नीमस जीले किस अनराज की सीमा को इसपस करता है तो राजिस्तान आपको अगर आपने मेपिंग से अगर सॉल्ल किया हूँ तो आपको एक मिटमिन लगेंगा जैसे कोस्टन पढ़ेंगा आप वैसे आंसर लगा सकते हैं तो आप मेपकी जड़िये पढ़ेगा इसको अगला है नीम लिखन में से कौन इंदोर में एक लोगपरी प्रेटन स्तल है प्रेटन स्तल जितने भी जैसे की प्रेटन हो गए सांसकरीट इस्तल हो गए या धार्मिक स्तल हो गए मत्पदेश के जैसे कि महाकालेश्वर वगेरे चेंदेरी, और्चा या सतना में जो मंदीर वगेरे है इनकी बारे में पूछा जा सकते हैं तो लाल बाग महल जो कि इन दोर में स्थित है नेश्ट है मांडू में रीवा, कुंड, इसमारक बाज भाद्दूर और किसके बीच रोमांस के साथ जुड़ा हुआ है तो राने रूप मती और बाज भाद्दूर की कहानी है यहां पर मांडू जो की धार दिले में आता है यहां काफी महल, मगबरे वगेरा काफी बने गए है तो इन से आप दूर वगेरे जितने भी है यहां आप काफी पूचे गए तो आप जो मांडू वाला है यहां से काफी आप मिलते है भीम बेटी का गूफा वगेरा भी देखने को मिलती है तो इन सब को आप जरू पढ़ लेजीगा MP से आप MP के लिए किसी भी एक भूक कर रेफर कर सकते है आप उसे के लगवद दो से चार बार पढ़ेंगे तो आपको सब याद हो जाएंगा अगला है MP से कोस्चन देखो लगतार 5-6 कोस्चन MP से आए इसे पहले बता चुका हैं कब से कम 7-8 कोस्चन कभी-कभी 10 भी हो जाते है MP से पूचा जाता है तो आपको MP के 10 नमर कम से कम 8-10 नमर आपको MP से हो जाएंगे चाहिए प्रत्यक्चिया अप्रत्यक्चिया की तौर पर ऐसे ही आप पूचा गया है बालागर जीले में नल से इसा बांध का निर्मान किस नदी पर किया गया है तो नदी से कोस्चन पूचा जा सकता है जैसे कि आपको बता दो मतपदेश में कौन सी नदी बहती है ऐसे भी कोस्चन पूचा जाता है इन में से कौन सी नदी नरपदेश की नहीं है ऐसे भी कोस्चन पूचा जा सकता है सौरी मनत्पदेश की नदियों को उगा मिस्तल पूछा सकता है कि नर्बधा नदी कहांसे लिखलती है तापती नदी कहांसे नि कहांसे लिकलती है इनके तट पर कौंकों से सहर बसRO कोई ईनकी साहक नदी कंसी है इंसे परयोजना कौनसे चल रही है उनकी बार बांध कौन से है निर्मित की गए है ऐसे question पूछे जाते है नदियों से उनकी लंबाई वगएरा खर लंबाई तो नर्वदा और तापती के बार याद करना एक दो नदिया का उसके बार काफी कुछ लंबाई उतनी पूछीन जाती है लेकिन बांध वगएरे को बारे में काफी पूछ जाता है बांध हो गया है कहां उद्गम इस्ताल वगएरा तो यह सभी जानकरी से नदिये से ऐसे question बन सकते है तो इसका रायटार हो जाएंगा है चंदन चंदन बांध है यह बाला घ्रट म अगला है मारा फीसे मत्परदेश के बारे में question फीसे है मत्परदेश के निम लिखिन जीलों में से gun garage factory कहां पर है तो जितने भी चाह केंदर की हो चाहराज जी की जितने भी यह garage बगएरा है जैसे की gun garage factory यह जबलपूर में स्थीत है यहां पर गोला बारूत बगएरा बनत से question है हिंडोला महला और जहार्ज महल दोनों कहां इस्तित है तो यह दोनों ही मांडू में स्थीत है मांडू में आपको बताए काफी महल वागिरा इस्तित है मांडू हो गया उसके बाद चैंदेरी हो गया और चाह गया ऐसे जिले में उज्जेन इनमें काफी महल देखने को मिलेंगे हमें अगला है भारत की मुख भूमी में कितने तटी जीले है ये भारत से ये भारत से कुश्चन है जियोग्राफिका तो 66 जीले जो है जैसे राज्यों के बारे में पुछा जा सकता है कि कितने राज्य समुद्र को छीवते है पूच्छा जा सकता है इस के लंबाई बगए भी पूच्छा जाता है उसके बाद जनगर्णा जनगर्णा से तो कंफर्म है कि एक नमर का आएँगे इस चाहे वो एमपी की जनगर्णा हो या भारत लेवल की हो केंदरेवल की तो जुन इसका कोश्चन पढ़ लेता हूं में एक बार 2011 की जनगर्णा के दस्टी कौन से महत्पदेश के भाउगलिक छेत्र का खालिस्तान वन छेत्र है यहां वन पुछा गया है 2011 की जनगर्णा की अनुसार तीज दसमलो 72 पतिस्टा जो वन रिपोर्ट है वन से कोश्चन कैसे बन सकते कि किस राज में सबसे सरवादिक बन वन है छेत्रपल की साप से या परसेंटेज की साप से यह इसकी रिपोर्ट है सबसे अधिक किस चीने में मत्रई सकोश्चन वन है ऐसे पुचा सबसे कम किस जीले में है आप अयवाजार जा सकता है जो वरतमान में आये Hangoda 21 50 की इसिजिश्चन पूचन पुचा या सकता है तो इतने ऑसे बनेंगे वन से और इससे भी एक दो कोशन और भी है जैसे कि किस टाइब के बन पाए जाते हैं मत्प्रदेश में और किस जीले में किस टाइब से बन पाए जाते हैं जैसे कि संकुदारी बन वगेरा उसनकडी बन साल पीबल और ये सागुन वगेरे के व्लग्च काहां पाए जाते हैं ऐसे भी कोस्चन पूचा जाता है तो यह वन से कोस्चन था उसके बाद नेक्स टा आते हैं यह हमारा था समान जनरल नॉलेज वाला हो गया अब मैस वाला है जिए मैस कर आभी हम नेक्स वीडियो में करे हा रात हैं हिंदी हिंदी भी कि वी समय अब श्रुक्राइब को दिसक्रस कर लिजाए यहां पर इसमें जासे वन कुक्रम पूर्भग अलग करना क्या कहलाता है तो वन विच्चेत कहलाता है जैसे कि यहां पर यह आपको स्लेवर्स में काफी देखनों को मिलेंगा से लिए वर में अच्छी तरह समझाएगा है कि क्या क्या है संदी समास वर्ण विच्छेद सुद्य असुद्य सौर वगेरा वे यह सब भी वहाँ पर मिलेंगे आपको तो वहां से देख सकते हैं आपको सुद्य वचन या सुद्य वाग के धन्यू के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते है संदी कहते है इस टाइप से कोस्चन पूछ लिए जाएगा हिंदी से परियावाची सब्द पूछ लिए जाएगा पती का परियाची सब्द वर्लब तो परियाची सब्द भी देखने को मिलेंगे मुहावरे वगर भी कि यह पुछ जा सकता है इसमास से कोस्चिन मिलेंगे इस से हिंदी में जैसे आप को बताया कि मौहारे से पूस्चिन तो महारे में चल बसना चलबसना का अर्थ क्या है महारे में तो मुर्थि होना इस टाइप से क्वेस्टन मुहारे सी कुछ दो जाएँगा पेहली हो गया शुद्धरूप में पुछ ले रहे हैं कि तद्वूप क्या है तद्वव कि आसुप्धी साब्ध दिये जाएंगा आपको उसको सूद्ध करना उंगा तो इस टाब से सी क्वेज़िये बारे में we रस का स्थाइभाव इनमें से कौन्सा है उसे जिय ने में देखने को मिलेंगे और अलंकार की कोशन दिए गए है यहां विलोम सब बात कर लिए हमने इससे पहले संदी विग्रावाले इससे भी बात कर लिए हमने उपसर के भी जैसे उपसर वाले भी कॉस्चन बताया था इससे पहले मेंने लोक्तिया के भी यहाँ पर जैसे हाथ कंगन को आर्सी क्या ऐसे question पीचे आएंगे लोक्तिय से प्रत्यक्षी के लिए प्रमान की आउसकते नहीं होती इसका अंसर होंगा स्थीवी समास विग्रह मन होवर का समास विग्रह बताईए ऐसे को मिन जाएंगा तो मन को हारने वाला मन होवर तो यह थे हिंदी के इसके बाद आएंगे ग्रामिन एवां पंचैती विवाग वाला पोर्सन अब यहां से हमारा सुरह होंगा रूरल इकाउनमी एंड पंचैती राज नहीं पंचैती राज वेवस्ता ग्रामिन एवां पंचैती राज वेवस्ता जो की 20 नमर के आता है question और 20 question आते हैं 20 नमर के यहां से देखते हैं इसके बारे में पंचैती के बारे में क्या-क्या question पूछे जाता है सबसे पहला है हमारा question है निम लिखित में से कौन जन्पत पंचैती के लिए राजसु का सुरोत है तो यहां पर आपको देश पंचैती राजसु का सुरोत फेरी सेवाओ की निलामी और नौका सेवाओ का पट्टा यह इसका राइट आंसर होंगा इसके बाद है मुद्पदेश में पहले राजवित आयोक ने किस वरस अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की गए थी तो 1996 में की थी पंचैती राजविवस्ता से यहाँ पर निर्वाचन आयोक से संबंदित या वित्त आयोक से संबंदित कोस्चन आएंगे पंचैती संबंदित जदा कोस्चन आते है इसमें जो आपको आदे देखने को मिलेंगा उसके बाद मंदी बोर्ड के रूप में किसे जाना जाता है मत्पदेस राज्जी करसी विवेपन बोर्ड जितनी फसल वगेरा होगा करसी से सम्मंदित वसुपालान से सम्मंदित कोस्चन देखने को मिलेंगे आपको उसके बार जितनी बैंक है ग्रामिन से सम्मंदित बैंक जो पंचादिरा से नावाड वगेरा इससे पूछा जाएंगा जैसे ग्रामिन केंद्रो को रिक्त में मदद के देश में स्थापित किया जा रहा है तो नवाड को इस्थापित किया जा है ग्रामिन केंद्रो ग्यान केंद्रो को नवाड की मदद से देश में स्थापित किया जा रहा है ऐसे ही निम लेखित में से ग्रामिन विकास के लिए वरतमान में केंद्री मंतरी कोन है तो नरेश सिंग तोमर थे उस टाइम पे 2017 में विवर्तमान में पूछा जा सकता है कि मत्पदेश के करसी मंतरी कौन है या केंदर में पूछा जा सकते कि वर्तमान में कौन केंदरी मंतरी है करसी केंदरी मंतरी है ऐसे विवर्तमान में पूछा जा सकता है उसके बाद महात्मा गांदी राष्टी रोजगा गरांटी योज़ां को बुक्तान की यह राष्टी अब किस से जूरी हुई है तो Consume Price Index for Agriculture Labor से जूरी हुई है या महात्मा गांदी रोजगा गरांटी जो मन रहेगा जिसे कहते हम इसके सुरुवात कब होई थी ये पूछा जाशकता है असोक महता समीति का गठन कब किया गाय था 1970 में किया गाय था जो पंचाती राष्ट विवस्त से सम्मधित है ऐसी जितनी भी योजनाय चल रही है गरामिन पंचाती से सम्मधित या ग्रामिंट से संबंदित सौस्ट की हो, चाय करसी से हो, ऐसे कुस्चन बनने देखेंगे, मिलेंगे पंचाती राजविवस्था में, उसके बात अगरा कुस्चन है मारा, निम लिखित में से कौन से ग्राम पंचाय द्वारा अपना ही जाने वाली लिखा प्रानी है, ति दोहरी प्रिविश्ट प्रध्यती इसके राय टान सबूरूंगा अगला है मात्रश्ट में ईप प्रोक्यूमेंट योजना का मुंख उद्देश क्या था इसने जिसका प्रयोजन खाद्यान किसानों की साहता करना है किसानों को उचित मुले दिलाना था इसका उद्देश था जैसे कि जितने में ग्रामेन पंचायतर सम्मंदित योजना है उनकी उद्देश इसके किस मंतराले द्वारा की गई है ये उद्देश किया है और किन और यह पुछ पषब क्वारत में लिखित मेंसे कौन सा राज मिर्ची का सबसे बड़ा उतपादक है तो यहाँ सब्सेवान पढ़ बढ़ बढ़ा सकता है संद्रेव या सब 切्वती में मिर्ची सोयबिन कहां, किस जिले में सबसे अधिक सोयबिन होती है या ग्याहों किस जिले में सबसे सरवाधिक होता है वातवान में कितने टन सोयबिन का उत्पादन हुआ सोयबिन में किस नमर पर है उत्पादन में है इस टैप से पुछे जाए सकता है नेक्स्ट है हमारा DRDA प्रसासन का मुख उद्देश क्या है गरिवी विर्योधी योजनाओं को लागू करने की गुणवत्ता को बढ़ा आना इसकी योजना का उद्देश था यहां काफी उद्देश को पुछा गए तो आप उद्देश भी बिल्कुल आप याद कर लिजीगा उद्देश सभी योजनाओं के नेक्स्ट है हमारा नीमिन दिख्रित में से कौन सब प्रधान मंतिक कसी सिचाई योजना का उद्देश का उद्देश नहीं है तो प्रधान मंतिक कसी सिचाई योजना का उद्देश नहीं है तो प्रामप्रगत सिचाई स्रोतों का समाप्त करना इसका उद्देश नहीं था यदि आपको उद्देश याद है तो आप आसानी से कौन सा उद्देश नहीं है उससे चाड़ सकते है ऐसे यहां मंद्रेगा से कोश्चन पुचा गया है पर लेते हम मन्रेगा के तहत यदि काम 15 दिनों के भीदर उपलब्त नहीं कराया जाता है तो आवेदक किस तर पर बेयोजगारी भत्ते के हगदार है तो इसका राइटम समझा गया है पहरे 30 दिनों की मजदूरी की दर पर एक बटे 3 और उसके बा अगला कोश्चन है हमें रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्फोरेशन ग्रामिट विद्धूति करन निवर्म की स्थापना किस वस्त की गई थी तो 1969 में की गई थी इसकी स्थापना योजनाओं की बारे में जैसे कि मिड़े में योजना पोलियों वगेरे से भी पूछे जा सकता है कि कब हुई थी इसी योजना जो ग्रामिट से सम्मझदी थै राज्यो गांधी ग्रामिट विद्धूति करन योजना किस वर्स शुरू गई थी यह 2005 से शुरू की गई थी ऐसी धनवंत्री योजना की बारे में पूछा जाता है जोगी 1999 में की गई थी इसकी शुरूवात यहां पर है पुछा गया है कि निम लिखित में से कौन सा ग्राम पंचयत कार नहीं है तो परहिवन सुविधाय ग्राम पंचयत कार नहीं बाकि सभी कार ग्राम पंचयत के है नेश्ट है हमारा जन्पत पंचयत की स्थाईज समीतियों का कारे काल कीतने वर्स होता है तो 5 यह होता है यहां पर आप देख रहे हूंगे question सभी ग्राम पंचयत से जुडे Š सभी सभी question ग्राम पंचयत से जुडे आ रहा है तो आपको इस میں ग्राम से संबंधिती योजना है हो चाहें जितनी पी कोस्टन है आपको यहीं से देखने को मिलेंगे तो आप इसे जरूर पढ़ेगा यह प्रिवेस यह पेपर को हल करने का इसी फाइदा यही वादा है क्यों में समझ बेटती जाती है कि कहां से ज्यादा कोस्टन पूछे जा रहा ह जैसे कि एक जीला परिश्यत को कौन भंग कर सकता है तो राजसरकार भंग कर सकती है तो यह थे प्रिवेस यह पटवारी के 2017 के कोस्टन हमने आज देखे इस वीडियो में अगला भी और भी कोस्टन बचे है ग्रिस के बाद कम्प्यूटर बचा है जो भी 20 नमर को होता है उसको हम अगले वीडियो में हल करेंगे तो उमिद करता हूंग फ्रेंड यह आपको आपके लिए कि आपको समझ में आया हूंगा यह अजिए अजिए आपको वीडियो अच्छे लगा है तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ सेरे करना ना भूले अजिए आपको अभी तर और इससे समपटवारी समझ और भी कोई जान करिए तो आप कमेंट कर सकते है तो मिलते हैं हम नेक्स वीडियो के साथ तब तक लिए नमद धन्यबाद थैंक यू